bihar में चुनावी जीत का एक साधारण सा फार्मूला है कि आप अलग-अलग जातियों में अपनी पैठ बढ़ाइए और उन जातियों का वोट अपनी ओर आकर्षित कीजिए, उससे आप जीत सुनिश्चित तय कर सकते हैं। और यही फार्मूला अब bihar के उप मुख्यमंत्री tejashwi yadav ने देश के अलग-अलग राज्यों के नेताओं को सीख देते हुए कहा है कि आप भी अपने यहाँ यही कुछ कीजिए। नमस्कार, मैं हूं प्रियदर्शन और आप देख रहे हैं News4Nation. और हम bihar की जातियों से देश की जातियों की बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि bihar के उप मुख्यमंत्री tejashwi yadav ने देश के तमाम गैर भाजपा शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों, वहां के जो अलग-अलग राजनीतिक दल हैं, उन्हें एक सुझाव दिया है कि आप अपने यहाँ आर्थिक और जातीय सर्वेक्षण कीजिए। इतना ही नहीं, ओबीसी के लिए जो 27% आरक्षण है, इस आरक्षण को पूरी तरीके से सुनिश्चित करने के लिए जमीनी स्तर पर काम कीजिए। यानी कि यह एक ऐसा फार्मूला है कि जिस फार्मूले को अगर आपने अपना लिया तो आप उन जातियों को गिन लेंगे जो जातियां आपके साथ खड़ी हो सकती हैं और उनकी बेहतरी को कर करके आगे आने वाले समय में आप चुनाव में अपने लिए बेहतर रास्ता मुफीद कर सकते हैं। दरअसल tejashwi yadav ने एक ट्वीट किया है और यह ट्वीट उस समय आया है जब bihar में जातीय जन जो गणना है उसका काम चल रहा है। bihar में अब जल्द ही अलग-अलग जो जातियां हैं उनकी संख्या गिनी जाएंगी। bihar में 216 जातियों के लिए अलग-अलग कोड निर्धारित किए गए हैं और सबकी गणना का काम अब शुरू होने वाला है, जिससे यह पता चलेगा कि bihar में अलग-अलग जाति के अलग-अलग क्षेत्रों में कितने कितने लोग रहते हैं, कितने पुरुष हैं, कितने स्त्री हैं, इसमें अलग-अलग आयु वर्ग के कौन लोग हैं और उनकी संख्या अलग-अलग विधानसभा, लोकसभा और न केवल विधानसभा लोकसभा बल्कि पंचायत स्तर पर कितनी कितनी है। तो तेजस्वी ने अब यही फार्मूला अपनाने को देश के अलग-अलग विपक्षी दलों को कहा है। दरअसल मौजूदा, मौजूदा समय में केंद्र की मोदी सरकार पर जो रा-, सरकारें सबसे ज्यादा हमलावर हैं उसमें पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी, तेलंगाना के मुख्यमंत्री केसीआर सहित कांग्रेस तो अलग-अलग राज्यों में हमलावर है ही, इसके अलावा कई अन्य राज्यों में अलग-अलग गैर भाजपा शासित जो सरकारें हैं या दलें हैं वो तमाम तरीके से भा-, केंद्र की भाजपा सरकार पर हमलावर हैं। अब इसमें bihar के उप मुख्यमंत्री tejashwi yadav ने एक ट्वीट करके कहा है कि गैर बीजेपी शासित राज्य सरकारें अपने अपने राज्यों में जातीय और आर्थिक सर्वेक्षण कराने के साथ साथ ओबीसी का 27% आरक्षण सुनिश्चित करें। उन्होंने कहा है कि इससे एक तरीके से हम आगे आने वाले समय में समाज की बेहतरी कर सकते हैं। दरअसल tejashwi yadav ने इसके पहले All India Federation of Social Justice के प्रथम राष्ट्रीय कॉन्फ्रेंस में भी कहा था कि सामाजिक न्याय के सरोकार की धुरी की राजनीति ही धार्मिक उन्माद और सांप्रदायिक ध्रुवी करण की भाजपाई राजनीति का मुंहतोड़ जवाब दे सकती है। यानी कि उन्होंने आरोप लगाया है कि भाजपा धार्मिक उन्माद फैलाती है और सांप्रदायिक ध्रुवीकरण करती है और इसके खिलाफ और इसके खिलाफ अगर जो भाजपा के प्रतिद्वंदी दल हैं वह जीत हासिल करना चाहते हैं तो उन्हें सामाजिक न्याय के सरोकार की धुरी को सुनिश्चित करना होगा। तो ऐसे में अब bihar के उप मुख्यमंत्री tejashwi yadav ने एक और बात कही है कि उन्होंने कहा है कि भारतीय जनता पार्टी शुरू से आरक्षण और पिछड़ा विरोधी रही है, उसके चाल, चरित्र, नीति और नीयत सामाजिक न्याय के खिलाफ रहे हैं। ऐसे में उन्होंने कहा है कि आज भी विपक्ष शासित राज्यों में ओबीसी का 27% आरक्षण सही से लागू नहीं हो रहा है। तेजस्वी ने सुझाव देते हुए कहा है कि हमें यह करना चाहिए। उन्होंने यह भी कहा है कि झारखंड में हेमंत सोरेन व छत्तीसगढ़ में भूपेश बघेल की सरकार ने 27% आरक्षण के लिए विधानसभा में कानून को पारित किया, पर वहां भाजपा द्वारा भेजे गए राज्यपालों ने इसे अटका कर रखा है। तो ऐसे में जहां-जहां गैर भाजपा शासित सरकारें हैं वो अपने यहां ओबीसी का 27% आरक्षण सुनिश्चित करें। इसके अलावा तेजस्वी ने यह भी सुझाव दिया है कि गैर बीजेपी शासित राज्य सरकारें अपने अपने राज्यों में जातीय और आर्थिक सर्वेक्षण कराने के लिए प्रतिबद्ध हों। दरअसल मौजूदा समय में bihar में भी जो महागठबंधन की सरकार है उसमें bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की ओर से अलग-अलग जातियों का सर्वेक्षण कराया जा रहा है, यानी कि जातियों की गणना की जा रही है। जातियों की गणना होने से यह पता चलेगा कि bihar में जो कुल 40 लोकसभा की सीटें हैं, 243 bihar में विधानसभा की सीटें हैं, साथ ही जो बड़े स्तर पर पंचायत हैं और अन्य हैं उन पर अलग-अलग जगहों पर कौन-कौन सी जाति के कितने-कितने लोग रहते हैं, इसमें अलग-अलग धर्म के लोग कितने रहते हैं, वो धर्म के लोगों में भी जो अलग-अलग जातियों में बटे हुए लोग हैं उनकी कहाँ क्या संख्या है। इससे सरकार का मानना है कि हम अपनी जो लोक कल्याणकारी योजनाएं हैं वह उस वर्ग तक पहुंचाने में बेहतर तरीके से कार्यक्रमों को क्रियान्वित कर सकते हैं। और इसका अगर हम राजनीतिक पहलू देखें तो राजनीतिक जानकार यह मानते हैं कि इसी के बहाने तमाम जो राजनीतिक दल हैं वह यह जान पाएंगे कि किस क्षेत्र में हमें किन जातियों के सहारे अपनी राजनीति को आगे बढ़ाना है। bihar में अगर यह फार्मूला सफल होता है तो निसंदेह यह नीतीश कुमार, tejashwi yadav के लिए एक बड़े स्तर पर उनके लिए कहा जाए तो एक राजनीतिक सफलता के रूप में देखी जा सकती है। और यही फार्मूला अब तेजस्वी ने गैर बीजेपी शासित राज्य सरकारें जो हैं उन्हें कहने को कहा है कि आप तो अभी उन राज्यों में सत्ता में हैं तो आप अपने यहाँ भी इसी तरीका का जातीय और आर्थिक सर्वेक्षण कराएं और विशेष रूप से यह ध्यान दें कि भारतीय जनता पार्टी जो कि धार्मिक उन्माद और सांप्रदायिकता की राजनीति करती है उसके खिलाफ अपने आप को मजबूती से खड़ा करने के लिए आप सामाजिक न्याय का सहारा लें और इसके लिए आप ओबीसी का 27% आरक्षण पूरी तरीके से सुनिश्चित करें।